हेलो प्यारे बच्चों, क्या हालचाल आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। नवदीप सर की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो देखिए प्यारे बच्चों, अपने बहुत दिनों बाद आज एक नई सीरीज जो स्टार्ट करने जा रहे हैं। आ, सीरीज़ वही है पुरानी, लेकिन पार्ट नया उसका। और अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए सीरीज़ को स्टार्ट किया था मैंने। जनरल फिजिक्स मैंने कहा था ग्यारहवीं बारहवीं की फिजिक्स जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आती है और किन किन एग्जाम में आती है ये आपको यहाँ पर लिखा हुआ है। मैंने IIT, JEE, NEET, air force, X Y group, navy, NDA, CDS, BSc, MSc, entrance exam, first और सेकंड ग्रेड के टीजीटी और पीजीटी जो फिजिक्स के एग्जाम है, सब में ये वाली वीडियोस इक्वल रूप से काम आएंगी, ठीक है। तो अपने पहला चैप्टर स्टार्ट किया था ग्यारहवीं क्लास का। ग्यारहवीं क्लास से मैंने स्टार्ट किया था और मैंने कहा था कि इसमें आपको थ्योरी ना ज़्यादा करा के मैं आपको इसमें एमसीक्यू करवाया करूंगा, यानी प्रैक्टिस ज़्यादा करवाया करूंगा। थ्योरी में अपने ओनली फार्मूला वगैरह ही पढ़ेंगे। तो अब आगे राजस्थान में देखो, जो बच्चे फिजिक फिजिक्स में फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं, फिर बच्चे क्या मेरे भाई बहन ही है, मैं खुद ही जब यानी कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा हूँ, तो जो भी मेरे भाई बहन तैयारी कर रहे हैं या जिन बच्चों के बड़े भाई बहन हैं वो तैयारी कर रहे हैं, उनको आप ज़रूर ये वीडियो पहुंचाना। फर्स्ट और सेकंड ग्रेड के लिए भी ये वाली वीडियो बहुत ही यानी काम की है, क्योंकि सेकंड ग्रेड में साइंस सब्जेक्ट जो होता है उसमें ये वाली वीडियोज़ काम आएंगी, क्योंकि सारा सिलेबस साइंस में है फिजिक्स का, और फर्स्ट ग्रेड फिजिक्स में तो आती ही है काम, ठीक है। तो प्लीज़ आगे ज़रूर शेयर ज़रूर करना। तो आज की जो वीडियो है इस पर अपने इस फर्स्ट चैप्टर को ख़त्म कर रहे हैं। ऑलरेडी सात वीडियोज़ इसकी अपलोड हो चुकी हैं, जिनकी मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना दी है। आज आठवां पार्ट है इसका। तो आठवें पार्ट में देखो जो अपने टॉपिक हैं वो लास्ट वाले टॉपिक है पहले चैप्टर के, सिग्निफिकेंट डिजिट्स, ठीक है। फिर है राउंडिंग ऑफ डिजिट्स, और लास्ट में इसकी एमसीक्यू प्रैक्टिस, यानी इन दोनों टॉपिक के जो एमसीक्यू हैं वो अपने लास्ट में डिस्कस करेंगे बच्चों यहाँ पर, ठीक है। तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझना है। पहले अपने पढ़ते हैं इसके रूल हैं सिग्निफिकेंट डिजिट कैलकुलेट करने के या राउंडिंग ऑफ के, पहले वो रूल पढ़ने हैं, फिर आपको आगे टॉपिक स्टार्ट करना है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं वीडियो एक नई एनर्जी के साथ। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले नंबर पर है सिग्निफिकेंट फिगर्स या सिग्निफिकेंट डिजिट्स इसको बोल देते हैं, ठीक है। दूसरा यहाँ पर आप डिजिट्स लिख सकते हो सिग्निफिकेंट। तो सिग्निफिकेंट डिजिट्स या क्या होते हैं, सार्थक अंक क्या होते हैं, सबसे पहले आप ये जान लो। देखो अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपको मेरी एक सलाह ये है कि आप टॉपिक में ज़्यादा डीप घुसने की ट्राई मत करना, ठीक है। क्योंकि हम कंपटीशन में इतना ज़्यादा डीप यानी कि आपको डीप नहीं पूछा जाएगा, बस कॉन्सेप्ट पूछा जाएगा आपसे। तो आपको टॉपिक समझ में आना चाहिए, ज़्यादा डीपली उसके नहीं जाना, ऐसा क्यों होता है, ऐसा ऐसे होता है, ऐसा इसलिए होता है, ऐसा क्यों होता है, ऐसे क्वेश्चनों में आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है।
तो अब देखो सिग्निफिकेंट डिजिट, सबसे पहले सिग्निफिकेंट डिजिट क्या होते हैं कि जब भी अपने फिजिक्स में, फिजिक्स स्टार्ट कहाँ से हुई थी, फिजिक्स हुई थी मेजरमेंट से स्टार्ट, मापन से, ठीक है, इसी चैप्टर में। तो मापन करते हैं किसी चीज़ का, मेजरमेंट करते हैं तो अपने को कुछ रिजल्ट मिलते हैं और उन रिजल्ट को अपने मैथमेटिकल फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है, गणितीय रूप में उसको लिखते हैं। तो वो गणितीय रूप में फिजिक्स में लिखने का एक तरीका होता है, ठीक है, तरीका होता है या एक विधि होती है या एक मेथड होता है जिसको अपने बोल देते हैं साइंटिफिक मेथड, साइंटिफिक मेथड, ठीक है, वैज्ञानिक विधि। तो वैज्ञानिक विधि में अपने अक्षरों को इसमें लिखते हैं साइंटिफिक मेथड में। उसमें अपने क्या करते हैं कि यहाँ पर एक डिजिट रख लेते हैं। जैसे अपने अगर मैं चार्ज की बात करूँ तो एक इलेक्ट्रॉन पर ई की जो वैल्यू होती है चार्ज का, तो वो टेन की power minus nine, one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन। अब लिख तो इसको ऐसे भी सकते हैं, देखो सोलह और इंटू में दस की पावर क्या आ जाएगा यहाँ पर माइनस बीस कर दो आप, लेकिन आपको पॉइंट से पहले एक ही अक्षर रखना होता है। आप देखना ज्यादातर रिजल्ट आप फिजिक्स में जो यूज करोगे उसमें क्या करते हैं, पॉइंट के पहले एक अक्षर रखते हैं, बाकी जितनी डिजिट्स होती हैं अक्षर होते हैं वो सारे पॉइंट के बाद अपने यहाँ पर रखते हैं, ठीक है। तो इसको अपने साइंटिफिक मेथड से लिखना बोल देते हैं। अब इसी के आधार पर डिजिट कैलकुलेट की जाती है कि कोई कितनी डिजिट है, तो वो डिजिट को अपने सार्थक अंक या सिग्निफिकेंट फिगर अपने बोल देते हैं, ठीक है। आपको इसके पाँच रूल है, वो पाँच रूल आपको याद रखने हैं और उसी के हिसाब से आपको पेपर में जो क्वेश्चन आएगा वो आएगा, बस भी आपको एक नंबर दिया हुआ होगा, एक संख्या दी हुई होगी और उसमें आपको सिग्निफिकेंट फिगर या सार्थक अंक क्या करने होंगे, ज्ञात करने होंगे, ठीक है। आपको ऑप्शन दिए होंगे आठ है, दस है, बारह है, चौदह है, बस इतना क्वेश्चन इसका आता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं आता। थोड़ा बहुत घुमा के दे सकते हैं, लेकिन आपको लास्ट में कैलकुलेट क्या करना होगा, सार्थक अंक या सिग्निफिकेंट डिजिट ही कैलकुलेट करने होंगे। तो चलो सबसे पहले नंबर पर जो रूल है इसका, वो रूल अपने को क्या कहता है कि सभी अशून्य अंक सार्थक होते हैं, all non zero digits are significant. देखो हिंदी और इंग्लिश मीडियम के लिए ये हिंदी में लिख रखा है मैंने इधर, और ये इंग्लिश में लिख रखा है, ठीक है। दोनों ही मीडियम को कंबाइन करवाता हूँ तो दोनों ही मीडियम के रूल आपको सामने लिखे हुए हैं, दोनों में सेम एग्जाम्पल्स हैं। तो आप, मैं समझाऊँगा हिंदी वाली साइड, लेकिन इंग्लिश वाले अपना इंग्लिश वाली साइड देख सकते हो। तो जैसे यहाँ पर इसने कहा अशून्य अंक, अशून्य अंक मतलब एक से लेके नौ तक, एक से लेके नौ तक, क्योंकि आगे जीरो आ जाता है। तो एक से लेके नौ तक जितने भी डिजिट आपके अगर किसी नंबर में आते हैं, किसी संख्या में आते हैं, तो वो क्या होंगे, सार्थक अंक आपको उनको मानना है, मतलब सिग्निफिकेंट फिगर उनको मानना है। जैसे बयालीस पॉइंट तीन लिख दिया तो इसमें तीन सार्थक अंक है, फोर्टी टू पॉइंट थ्री में थ्री सिग्निफिकेंट फिगर है। इसी तरह दो सौ तरतालीस पॉइंट चार लिख दिया तो इसमें चार सार्थक अंक है, क्योंकि चारों अशून्य हैं, तो अशून्य को आपको क्या करना होगा, सिग्निफिकेंट फिगर मानना होगा। अगर मैं बयालीस पॉइंट तीन को चार पॉइंट दो तीन भी लिखता हूँ फिर भी इसमें क्या आ जाएँगे, तीन सिग्निफिकेंट फिगर आ जाएँगे, ठीक है। पॉइंट चेंज करने से सिग्निफिकेंट फिगर चेंज ऐसे नहीं होते।
अब नेक्स्ट है दूसरा जो रूल आपको क्या है कि दो अशून्य अंकों के बीच में आने वाला शून्य अंक सार्थक अंक होता है। Zero become significant figure if it appears between two non zero digits. अब इसके कहने का मतलब है भी अगर मान लो कि यहाँ पर दो अशून्य अंक हैं, जैसे एक पाँच है एक छः है यहाँ पर, ठीक है, और बीच में कोई जीरो आ गई। अब आपसे पूछ लिया ये जो पाँच सौ छः है इसमें कितने सिग्निफिकेंट फिगर हैं, तो अगर मान लो दो जो आपके पास अशून्य अंक है या नॉन जीरो डिजिट्स हैं एक से लेकर नौ तक, उसके बीच में कोई जीरो आता है तो बीच वाली जीरो यहाँ पर सिग्निफिकेंट फिगर मानी जाएगी। तो इसमें आप कहोगे कि सर तीन सिग्निफिकेंट डिजिट इसमें है, ठीक है। ऐसे देखो यहाँ पर 5.03 है तो 5 और 3 के बीच में जीरो आ रही है। आपको पॉइंट वाला यहाँ पर झंझट नहीं रखना सर, पॉइंट आ रहा पॉइंट से पहले बाद वो अभी नहीं रखना, ओनली ये देखो कि दो नॉन जीरो के बीच एक जीरो आ रही है तो इसको सिग्निफिकेंट नंबर मानना आपको, तो तीन सार्थक अंक इसमें है। इसी तरीके से 5.604 इसमें चार है, 5.004 तो देखो यहाँ फोर है यहाँ फोर है, बीच में दो जीरो आ रही हैं, तो इसमें कि टोटल कितने हो जाएंगे, चार सार्थक अंक हो जाएंगे, फोर सिग्निफिकेंट फिगर्स यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। फिर अब देखो जो इसमें लास्ट वाले ये जो तीन रूल हैं, सॉरी दूसरा तीसरा चौथा, ये तीन रूल हैं, ये जीरो के लिए ही हैं, ठीक है। जीरो का ही पंगा पड़ता है इसमें भी, जीरो को कब सिग्निफिकेंट डिजिट मानना है, कब उसको नहीं मानना, कब उसको सार्थक अंक मानना और कब नहीं मानना, तो उसी पर है। तो पहला रूल आपने पढ़ लिया, अभी अगर दो नॉन जीरो के बीच में आ जाए तो जीरो को मानना पड़ेगा। फिर तीसरा रूल आप पढ़ो कि संख्या के बाईं ओर के शून्य कभी सार्थक अंक नहीं होते। लीडिंग जीरोस और the zeros placed to the left of the number are never significant. भी देखो यहाँ पर इसका कहने का मतलब ये है, एग्जांपल से समझो कि यहाँ पर पॉइंट से पहले आपने जीरो लगा रखे हैं या संख्या के बाईं तरफ, जैसे यहाँ पर five four three point zero है, तो ये वाली, ये वाला नंबर है यहाँ पर 543, इसके पहले जो जीरो आ गया, मतलब लेफ्ट साइड में जो जीरो आ गया, तो इस जीरो को सिग्निफिकेंट डिजिट अपने कैलकुलेट नहीं करेंगे, तो इसमें अपने सार्थक अंक कितने बताएंगे, तीन बताएंगे बच्चों, ठीक है। अब क्यों नहीं करते इसको कैलकुलेट, वो भी अपने लास्ट रूल जब पढ़ लिया ना तब उस, इसको अपने डिस्कस कर लेंगे कि सर ऐसा क्यों नहीं होता है, ठीक है, तब आप क्यों वाला क्वेश्चन का भी आपका आंसर मिल जाएगा। एक बार आप रूल याद रखो। बिल्कुल इसी तरीके से zero point zero zero four five, zero point zero four five है, तो ये जो दो जीरो हैं ये कैलकुलेट नहीं होंगी और ये फोर फाइव क्या होगा, कैलकुलेट होगा, तो इसमें दो सिग्निफिकेंट फिगर या दो सिग्निफिकेंट डिजिट आ जाएंगे। बिल्कुल इसी तरीके से पॉइंट जीरो जीरो छः है तो इसमें क्या आ जाएगा, एक सार्थक अंक आ जाएगा, वन सिग्निफिकेंट फिगर। क्यों का कारण आपको पांचवें रूल के बाद में आपको बताऊंगा, ठीक है। समझ आई इतनी चीज। लेफ्ट साइड वाली जीरो को आपको सिग्निफिकेंट फिगर या सिग्निफिकेंट डिजिट नहीं मानना है। फिर नेक्स्ट है कि संख्या के दाईं ओर के शून्य अंक सार्थक अंक होते हैं। ट्रेलिंग जीरोस और the zeros place to the right of the number are significant, यानी जो राइट में पड़े होते हैं नंबर, जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल इन्होंने लिया हुआ है, ये वाला एग्जाम्पल ही लेता हूं मैं, five four point three three zero, तो यहाँ पर ये वाला जो जीरो है इसको सिग्निफिकेंट फिगर के अंदर कैलकुलेट करेंगे, मतलब यहाँ पर टोटल चार सिग्निफिकेंट फिगर हो जाएंगे, चार सिग्निफिकेंट डिजिट्स हो जाएंगी।
ठीक है। इसी तरीके से चार सौ तैंतीस पॉइंट जीरो लिखा, जीरो जीरो लिखा हुआ है यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या हो जाएंगी, पांच हो जाएंगी। अब आप कहोगे कि सर चार सौ तैंतीस पॉइंट जीरो जीरो लिखा है या चार सौ तैंतीस लिखा है, बात तो एक ही है। तो यहाँ पर आप पांच मान रहे हो, लेकिन यहाँ पर कितनी हो जाएंगी, तीन हो जाएंगी। बात तो सही है आपकी, ठीक है। क्वेश्चन आपका जायज है, आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ए, एक ही नंबर को दो अलग अलग सिग्निफिकेंट फिगर कैसे मानते हैं। तो देखो उसका रीजन आपको बता देता हूं मैं, क्या रीजन है इसका। देखो मैथमेटिकली ये चीज सेम ही है, मैथमेटिकली इसको अपने सेम मानते हैं, चाहे चार सौ तैंतीस पॉइंट जीरो जीरो लिखो आप, चाहे चार सौ तैंतीस लिखो, बात एक ही है। लेकिन यहाँ पर अपने सिग्निफिकेंट डिजिट इसको कैलकुलेट क्यों करते हैं, इसको नहीं, तो ये फिजिक्स के हिसाब से करते हैं। मैथमेटिकली तो ये बराबर ही हैं दोनों चीजें, लेकिन फिजिक्स के हिसाब से दोनों संख्याएं अलग अलग हैं, दोनों डिजिट्स अलग अलग हैं। अब आप कहोगे कि सर ऐसा कैसे है, तो ऐसा इसलिए है कि जो ऊपर वाला नंबर है four three three point zero zero और ये फोर थ्री थ्री है, ठीक है, इसके लास्ट में आगे पॉइंट नहीं है। तो मान लो ये मीटर है, ठीक है, ये भी मीटर है। तो अब आपने क्या किया, इसको मेजर किया, दोनों वैल्यूज को मेजर किया, किसी न किसी उपकरण से, किसी न किसी इंस्ट्रूमेंट से इसको मेजर किया हुआ होगा। तो फिजिक्स में अपने इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं, तो यहाँ पर ये जो अपने को नंबर बताते हैं भी आपका इंस्ट्रूमेंट कितना बढ़िया है, कितना वो बारीक से या डीपली माप सकता है, किसी चीज को मेजर कर सकता है। यहाँ पर अगर मान लो कि कोई लेंथ है, कोई लेंथ है जैसे चार सौ, सॉरी मैंने चार पॉइंट लिख दिया, चार सौ तैंतीस पॉइंट पैंतीस मीटर है उसकी लेंथ, कोई रॉड है मान लो आपके पास क्या है, कोई रॉड है, उसकी लेंथ चार सौ तैंतीस पॉइंट पैंतीस मीटर है। तो अब एक मशीन से आप इसको मान लो एक स्केल से, ये स्केल फर्स्ट है और ये स्केल सेकंड है, फर्स्ट स्केल से आप माप रहे हो तो आपको ये रीडिंग दे रहा है, सेकंड स्केल ये रीडिंग दे रहा है। अब आप क्या करना है, आपको ये वाली रॉड इन दोनों स्केल से मापनी है। तो ये वाला स्केल तो इसका सही रिजल्ट देगा कि चार सौ तैंतीस पॉइंट पैंतीस मीटर लंबी ये रॉड है, ठीक है। लेकिन ये वाला स्केल जब आप इस पे अप्लाई करोगे तो ये आपको बस इतना ही रिजल्ट देगा कि चार सौ तैंतीस मीटर है, क्योंकि आगे वाला पॉइंट थ्री फाइव वो नहीं माप सकता, नहीं मेजर कर सकता, क्योंकि उसकी इतनी एफिशिएंसी नहीं है कि वो पॉइंटों के आगे तक भी माप सके, मेजर कर सके, ठीक है। तो इस कारण अपने क्या है, फिजिक्स में ये दोनों जो हैं अलग-अलग डिजिट्स मानी जाती हैं यहाँ पर, यानी कि जो इसमें है तीन डिजिट मानी जाएंगी और इसमें पांच डिजिट ऊपर वाले में मानी जाएंगी। तो कारण उसका आपको पता लग गया है, क्योंकि फिजिक्स में अपने इनको मेजरमेंट के हिसाब से देखते हैं भी जो अपने पास रिजल्ट आया है वो कितना के यानी कि डीपली मापा हुआ है, कितना लीस्ट काउंट यानी छोटे से छोटे रूप में उसको मापा गया है, मेजर किया गया है। तो यहाँ पर इस रिजल्ट का मतलब है कि जो आप जिस चीज से आप ये मेजरमेंट ले रहे हो, ये माप ले रहे हो, वो क्या है, पॉइंट से आगे भी दो डिजिट तक माप सकता है। आप इन दो डिजिट को खत्म नहीं कर सकते यहाँ पर, ठीक है। कि जैसे आपका स्केल होता है तो स्केल से आप मापते हो 4.5 सेंटीमीटर लाइन।
ठीक है, स्केल से 4.5 सेंटीमीटर मापते हो। लेकिन अगर आपको यही कह दें कि 4.53 है तो आपका स्केल तो क्या होगा, जो यहाँ पर पॉइंट फाइव वाली लाइन होगी, यहाँ पर पॉइंट सिक्स आ जाएगा, तो बीच में ये वाला गैप आ गया। अब अपने को क्या पता कि ये पॉइंट जीरो थ्री कहाँ पर आएगा, तो अपना स्केल तो कम से कम कितना पॉइंट फाइव तक ही माप सकता है, उससे आगे वाला नहीं माप सकता, लेकिन यहाँ पर मापना तो पड़ेगा। तो इस कारण अपने क्या है सिग्निफिकेंट फिगर में इसको कैलकुलेट आ, क्या है अपने करते हैं, जो लास्ट वाली दो जीरोस लगी हैं, तो आपको याद रखना है भी मैथमेटिकली तो चलो अपने क्या कर सकते हैं, इनको एक जैसा मान सकते हैं भी 433 लिखो या 433.00, लेकिन फिजिक्स में ये चीज सेम नहीं है बच्चों। समझ आ गई होगी मुझे लगता है आपको। फिर लास्ट वाला जो पॉइंट आता है, लास्ट वाला पॉइंट क्या है यहाँ पर कि चरघातांकी निरूपण में दी गई संख्या का आंकिक भाग ही सार्थक अंक बताता है। In exponential notation the numerical portion gives the number of significant figure. भाई यहाँ पर आपको ये देखो, यहाँ पर पावर लिखी हुई है इसकी 1.32, वैसे इसको सही कर दूंगा मैं, 10 की पावर माइनस फोर लिखा हुआ आपके पास। तो इसके कहने का मतलब है भी इसमें जो न्यूमेरिकल पोर्शन होगा वही सिग्निफिकेंट डिजिट बताएगा। जैसे इसमें 3 है, आपको ये जो पावर होगी ये सिग्निफिकेंट डिजिट में कैलकुलेट नहीं करनी है, ठीक है ना। पावर को सिग्निफिकेंट डिजिट में कैलकुलेट नहीं करना है ओनली। जैसे यहाँ पर 1.32 point three two into ten की पावर सिक्स भी आ गया तो आपको इसको सिग्निफिकेंट डिजिट में कैलकुलेट नहीं करना है, आपको ओनली 1.32, 1.32 यानी तीन सिग्निफिकेंट डिजिट इसमें कैलकुलेट करने हैं। जो रूल है रूल है, रूल को मानना पड़ेगा। अब आप आ जाओ ऊपर वाले पर, जो आपका क्वेश्चन था यहाँ पर, वैसे तो चलो पेन काफ़ी चल गया है, चलो यहाँ पर अलग कलर से बता देता हूँ कि सर आप कह रहे हो कि पॉइंट ज़ीरो फोर फाइव में दो सिग्निफिकेंट डिजिट्स हैं, कितनी हैं? दो हैं, लेकिन ये दो ही कैसे हैं? तो अगर मैं इसको पावर की फॉर्म में चेंज करता हूँ तो इसको मैं लिख सकता हूँ फोर पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर कितनी आ जाएगी, माइनस टू आ जाएगी। तो अब पावर वाले में देखो इन दो को ही काउंट करेंगे, दो सिग्निफिकेंट डिजिट, इनको अपने काउंट नहीं करते हैं, ठीक है ना। तो इस कारण पावर में जब इसको चेंज करते हैं तो पावर में चेंज करने पर इसमें क्या है, सिग्निफिकेंट डिजिट उतनी आ जाएंगी। जैसे ये वाला एग्जांपल लो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सिक्स, तो इसको जब आप लिखोगे तो ये आ जाएगा सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। तो इसमें सिक्स का ओनली एक सिग्निफिकेंट डिजिट है, ये वाला सिग्निफिकेंट अपने नहीं मानते हैं, ठीक है, क्योंकि लास्ट वाला रूल अपने को ये कह रहा है। तो मुझे उम्मीद आपको सिग्निफिकेंट डिजिट वाला सारा कुछ समझ में आ गया होगा, जो इसके पांच रूल है वो सारे समझ में आ गए होंगे। अब उससे आगे आते हैं अपने राउंडिंग ऑफ डिजिट्स, राशि को निश्चित सार्थक अंकों में व्यक्त करना, राउंडिंग ऑफ करना या इसका जो दूसरा नाम है वो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, अंकों का पूर्णांकन। क्या है इसका दूसरा नाम टॉपिक का? हिंदी में आपको कई जगह ये भी लिखा हुआ मिलेगा, अंकों का पूर्णांकन, राउंडिंग ऑफ, या इसको राशि को निश्चित सार्थक अंकों में व्यक्त करना। अब ये क्या होता है राउंडिंग ऑफ? तो राउंडिंग ऑफ को आपको स्कूल के एक एग्जाम्पल से मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। स्कूल में बहुत बार आपके साथ ऐसा हुआ होगा, वहाँ से आप, आप राउंडिंग ऑफ को यूज करते थे लेकिन आपको पता नहीं भी कैसे करते थे, ठीक है ना, जानकर भी अनजान हो आप। तो इसमें देखो राउंडिंग ऑफ में क्या होता है कि जैसे मान लो स्कूल में एक तो आप हो, जैसे कोई राम लड़का है राम, ठीक है, और दूसरा श्याम है। राम और श्याम का एग्जाम्पल ही लेते हैं। तो राम है और श्याम है, श्याम के आगे आठ नंबर और राम के आगे सात नंबर, ठीक है। दोनों में कंपटीशन है फुल क्लास में। ये कहता है मैं आगे निकलूँगा, राम कहता ये कहता मैं आगे निकलूँगा, श्याम कहता, ठीक है। फर्स्ट टेस्ट हुए उनके, दस में से एक के सात नंबर आ गए, एक के आठ नंबर आ गए। अब राम की कोशिश पता क्या रहेगी, राम को पता है भी मेरे आठ नंबर तो नहीं बन सकते, लेकिन राम यहाँ पर कोशिश करेगा कि अगर मैं सात के साढ़े सात ही बना लूँ सर से कह कवा के भी सर मेरे इस क्वेश्चन में नंबर और मिलेगा या और है, तो राम को पता है कि लिस्ट में ये साढ़े सात आठ बनकर चढ़ेंगे, चढ़ेंगे ना लिस्ट में। ऐसे ही होता है कि साढ़े सात के आठ नंबर चढ़ाते हैं लिस्ट में, या सात से तीन बटा चार के आठ नंबर चढ़ते हैं लिस्ट में, जो आपकी लिस्ट बनती है। तो मैं श्याम के बराबर पहुँच जाऊँगा, राम को ये पता है। तो खासकर लड़कियों में ये आदत ज़्यादा होती है, लड़कियां गुस्सा मत मानना कि सर मेरा आधा नंबर बढ़ा दो या तीन बटा चार बढ़ा दो, ये ऐसे कहती हैं लड़कियां। तो वही चीज़ है यहाँ पर साढ़े सात के जो आठ बनाकर टीचर, ये काम टीचर का होता है, टीचर लिस्ट बनाता है तो उसमें चढ़ाता है नंबर, वो साढ़े सात के आठ कर देता है। तो ये साढ़े सात के जो आठ किए हैं टीचर ने, इसको ही बोल देते हैं अंकों का पूर्णांकन कर देना, पूर्ण अंकों में उसको चेंज कर देना, साढ़े सात का आठ बना दिया है। तो अब इसके भी आठ हो गए, इसके भी आठ हो गए, दोनों खुश हो गए, ठीक है। शाम को तो दुख लगा होगा कि राम मेरे बराबर पहुँच गया, लेकिन तब आप टीचर को कहते हो ना कि सर आधा नंबर ही और दे दो, तो वो एक्चुअल में आप क्या कर रहे हो, वहाँ पर अंकों का पूर्णांकन कर रहे होते हो, ठीक है। समझ आई ना बात आपको। अब बात आती है कि अंकों का पूर्णांकन करते कैसे हैं। वो तो चलो स्कूल वाली बात रह गई है, लेकिन एक्चुअल में जो रूल क्या है अंकों के पूर्णांकन करने के फिजिक्स में, तो वो देखो, ठीक है। सबसे पहले नंबर पर जो रूल आता है कि यदि निश्चित सार्थक अंकों के बाद छोड़ी जाने वाली संख्या पाँच से कम होती है तो उसके पूर्व की संख्या को अपरिवर्तित रहने देती हैं। If the digit to be dropped is less than five then the preceding digit is left unchanged. अब एक चीज और समझ लो, इसको पढ़ने से पहले, समझने से पहले देखो पेपर में क्वेश्चन क्या आता है। यहाँ से पेपर में आपको जैसे मान लो पाँच अंकों की संख्या दी हुई होगी, सात पाँच दो आठ ऐसे करके दे दिया, और आपको कह दिया भी इसका पूर्णांकन करो, इसकी राउंडिंग ऑफ करो, कितनी, तीन डिजिट तक, मतलब इसमें तीन ही डिजिट रहने चाहिए, ये वाले इन दोनों को खत्म करना है। तो आप, आपको इनको खत्म कैसे करना है, और ये तीन डिजिट है ये ऐसे के ऐसे ही रहेंगे या इनमें कुछ चेंज आएगा, तो वो अपने को पढ़ना है यहाँ पर, ठीक है ना। क्या पढ़ने जा रहे हैं, पेपर में क्वेश्चन कैसे आएगा, या तो आएगा भी इस पांच को राउंडिंग ऑफ करो, पांच तक राउंडिंग ऑफ करो, यानी इस दो आठ को हटाओ, या आएगा कि तीन डिजिट तक राउंडिंग ऑफ करो यहाँ पर, यानी कि आप तीन डिजिट तक अंकों का पूर्णांकन करो। तो अब पहला रूल अपने को क्या कहता है, इसको मिटा देता हूं। पहला रूल अपने को क्या बताता है यहाँ पर, ये कहता है कि जो सार्थक अंकों के बाद छोड़ी जाने वाली संख्या पांच से कम है तो उसके पूर्व की संख्या अपरिवर्तित रहने देते हैं। इसको एग्जाम्पल से समझो, वैसे आपके समझ नहीं आएगा। जैसे सात पॉइंट आठ दो है और आपको कहा है भी इसमें दो ही अंक रखने हैं, आपको तीसरे को गायब करना है, इस दो को हटाना है। तो इसके कहने का मतलब है भी अब अगर जो आपका हटाने वाला अंक है या छोड़े जाने वाली संख्या है या ड्रॉप करने वाले जो नंबर है वो क्या है, पांच से कम हो अगर ये वाला, तो आपके जो नंबर है इससे जस्ट पहले वाला वो आपका अपरिवर्तित रहेगा, यानी सात पॉइंट आठ ही लिखेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से तीन पॉइंट नौ चार है तो यहाँ पर चार आ गया लास्ट में, ये पांच से कम है तो इसको तीन पॉइंट नौ ही लिखा जाएगा। पहला रूल समझ आ गया, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से अगर आपके पास चार पॉइंट आठ दो हो यहाँ पर, तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, यहाँ पर चार पॉइंट आठ लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मान लो आगे तीन भी हो तो इसको भी हटा दोगे आप साथ में। अगर आपको दो ही डिजिट रखनी है तो आप इसे जस्ट आगे वाला देखो दो है, अगर ये दो वो पांच से छोटा है तो आपको आठ का आठ ही पड़ा रहने देना है यहाँ, बाकी सारे हटा देने आगे वाले। समझ आई। उसके बाद दूसरे नंबर पर रूल, इसमें जो रूल है वो पांच वाला आएगा। इससे पहले वाला जो टॉपिक था उसमें जीरो वाले रूल आए थे, यहाँ पर पांच वाले आएंगे। देखो, यदि छोड़ी जाने वाली संख्या पांच से अधिक होती है तो उसके पूर्व की संख्या को एक बढ़ा देते हैं, ऊपर वाले का उल्टा रिवर्स रूल पहले का। If the digit to be dropped is more than five, यहाँ लेस देन फाइव तो यहाँ more than five, then the preceding digit is raised by one. अब ये कहता है कि जिस डिजिट को आपको छोड़ना है या जिस डिजिट से लेकर छोड़ना है, अगर वो डिजिट, अगर वो अंक आपका पांच से बड़ा है तो आपको पहले वाला उससे बढ़ा देना है एक, उससे पहले वाले को एक क्या कर देना है, बढ़ा देना है। जैसे यहां पर छह पॉइंट आठ सात दिया हुआ है तो अब आपको सात को छोड़ना है, ओनली दो डिजिट रखने हैं इसको। तो अब सात आपका पांच से बड़ा है तो पांच, सात से पहले क्या आ रहा है, आठ आ रहा है, तो आपको छह पॉइंट नौ लिखना है इसको, ना कि छह पॉइंट आठ। अगर यहाँ पर पांच से कम होता फिर तो ये छह पॉइंट आठ ही बड़ा रहता, लेकिन अगर पांच से बड़ा आ गया तो आपको इसको छह पॉइंट नौ लिखना है। बिल्कुल इसी तरीके से इधर देखो बारह पॉइंट सात आठ आ रहा है और तीन डिजिट तक, तीन डिजिट आपको रखने हैं इसमें। ये आपको दिया होगा भी कितने डिजिट इसमें रखने हैं, आप टेंशन मत लेना भी हम कैसे राउंडिंग ऑफ करें, आपको बताया होगा कि किसका राउंडिंग ऑफ करना है। तीन डिजिट रखने हैं तो यहाँ पर आठ छोड़ना पड़ेगा और छोड़े जाने वाला जो नंबर है आठ है वो पांच से बड़ा है, तो इससे पहले वाला नंबर क्या हो जाएगा, एक इंक्रीज हो जाएगा। तो आपको इसको तो छोड़ ही देना है, ये तो गायब ही करना है, और बारह पॉइंट ये क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा ना।
समझ आ गया होगा मुझे लगता है ये वाला रूल भी आपको भी कैसे इसको करना है राउंडिंग ऑफ। फिर तीसरा रूल, अब तीसरा चौथा पांचवा रूल आपको समझने हैं बहुत ही अच्छे तरीके से, क्योंकि ये पांच वाले रूल हैं। अब तक तो पहले दो रूल थे, पहला रूल था पांच से छोटा हो, दूसरा हो पांच से बड़ा हो। अब अगर पांच आ जाए तो पांच के तीन रूल बनेंगे यहां पर, पांच आ जाए तो पांच के तीन रूल बनेंगे। अब वो क्या बनेंगे वो देखो। पहला जो पांच वाला रूल है कि यदि छोड़ी जाने वाली संख्या पांच है, भाई मान लो आपको छोड़ने वाली संख्या पांच आ गई तो और उसके बाद कोई अशून्य संख्या आती है, भी उसके बाद नॉन जीरो नंबर आ जाता है, जीरो नहीं आता नॉन जीरो आ जाता है, ठीक है, तो उसके पूर्व की संख्या को एक से बढ़ा देते हैं। अब नॉन जीरो कुछ भी हो सकता है, वो पांच से बड़ा हो छोटा हो कुछ नहीं, लेकिन नॉन जीरो होना चाहिए बस, ठीक है। तो उससे पहले वाली संख्या को आपको एक बढ़ा देना है। अब ये ज्यादा समझ आपको एग्जाम्पल से आएगा। जैसे एग्जाम्पल यहाँ पर ये दिया हुआ है सोलह पॉइंट तीन पांच एक का, सोलह पॉइंट तीन पांच एक। अब देखो इसमें आपको कहा हुआ है दो नहीं, यहाँ पर तीन सार्थक अंक आएंगे, दो में तो बनेगा नहीं, तीन आना चाहिए, तो तीन सार्थक अंक यानी तीन डिजिट आपको रखने हैं ये वाले। अब देखो इससे तीन तक, तीन आ गया, तीन के आगे जस्ट आगे पांच आ गया। अब पांच से छोटा या पांच से बड़े वाला तो पड़े ही अभी, अगर पांच से छोटा हो तो आपको तीन का तीन ही पड़े रहने देना है, और अगर पांच से बड़ा हो तो आपको तीन का चार बनाना पड़ेगा, सोलह पॉइंट चार बनेगा। लेकिन अगर आई पांच गया तो पांच से आगे देखना पड़ेगा आपको यहाँ पर क्या है। पांच से आगे अगर यहाँ पर नॉन जीरो नंबर है, नॉन जीरो मतलब जीरो के अलावा कोई और, तो आपको यहां पर अगर नॉन जीरो दिख गया तो पांच से पहले वाला आपको एक इंक्रीज करके लिखना पड़ेगा, मतलब इसको सोलह पॉइंट चार बना दो आप। समझ आई बात? बिल्कुल इसी तरीके से अगर मैं इस साइड बताता हूं कि जैसे छह पॉइंट सात पांच आठ यहां पर लिखा हुआ है, अब आप देखो कि इसको दो डिजिट तक राउंडिंग ऑफ करना है। ये देखो इधर लिखा हुआ है ना छह पॉइंट सात पांच आठ, तो दो डिजिट तक करने हैं, पांच आ गया, पांच से आगे नॉन जीरो आ गया, तो पांच से आगे नॉन जीरो आ गया तो पांच से पहले वाला एक इंक्रीज करके लिख देना आपको, यानी ये छह पॉइंट आठ बन जाएगा। अगर पांच आ जाए और पांच के आगे नॉन जीरो हो तो नॉन जीरो हो तो आपको एक पांच से पहले वाला एक क्या कर देना है, बढ़ा देना है नंबर, यानी सात का आठ बन जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाओ बच्चों, देखो अब आपके दिमाग में आ रहा है कि सर जीरो आ जाए अगर, तो जीरो आ जाए तो जीरो के भी आगे दो रूल हैं, ठीक है ना। मैं इसको ऊपर कर देता हूं, फिर आपको और ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा यहाँ तक, ठीक है। आप दोनों ही हिंदी और इंग्लिश मीडियम के रूल यहाँ पर पढ़े हैं। देखो।
हाँ चार नंबर रूल है जो इसमें, यदि छोड़ी जाने वाली संख्या पांच है तथा उसके बाद कोई शून्य आ जाता है, जीरो आ जाता है, तो उसके पूर्व की संख्या को अपरिवर्तित रहने देते हैं यदि वह सम संख्या है। If the dropped, uh, if the if digit to be dropped is five और followed by और five followed by zeros, five के आगे जीरो आ गई, तो अपने क्या करेंगे, then preceding digit is, is left unchanged if it is even. अब आप समझो इसको, देखिए देखो यहाँ पर इसके कहने का मतलब है, जैसे ऊपर वाला एग्जांपल लेता हूँ थ्री पॉइंट टू फाइव जीरो, अब पांच आ गई, पांच के आगे जीरो आ गई, अगर तो नॉन जीरो होता फिर तो अपने क्या करते, आपको ये दो डिजिट रखने हैं तो अपने क्या करते, इस दो को तीन बना देते, तीन पॉइंट तीन आंसर आ जाता। लेकिन अब अगर पांच के आगे जीरो आ गया तो अब क्या करें, अब आपको पांच के पहले देखना पड़ेगा। अगर तो ये वाली चीज सम संख्या है, सम संख्या है मतलब इवन नंबर है ये वाला, तो सम संख्या को सम संख्या ही पड़े रहने देना है, आपको इसको नो चेंज करना है। थ्री पॉइंट टू का थ्री पॉइंट टू ही पड़ा रहेगा, ठीक है, ये फोर्थ रूल है, ठीक है। इसी तरीके से अगर आपको बारह पॉइंट छह पांच जीरो ये वाला है, तो आप देखो पांच के आगे जीरो आ गई, तो पांच से पहले देखना पड़ेगा। जब जीरो आ गई ना पांच के आगे, तो आपको पांच से पहले देखना पड़ेगा। तो आप देखो यहाँ पर पांच से पहले छह है और छह यहाँ पर सम संख्या है, तो बारह पॉइंट छह ही रहेगा ये वाला। अब आप कहोगे सर अगर मान लो ऐसे आ जाए, मैं सारे केस लेके चलता हूँ, वैसे नहीं भी जो जो मेरे को समझ में आता है वो आपको समझा दूं। देखो मान लो बड़ा नंबर आ गया पांच पॉइंट चार तीन पांच जीरो आठ दो एक, ऐसे आ गया, ठीक है। अब आपको राउंडिंग ऑफ करना है यहां तक, तीन अंक, तीन अंक तक, तीन नंबर तक। तो देखो तीन के आगे क्या आ गया, पांच आ गया, सॉरी तीन नहीं, आप यहाँ पर, अ, सम संख्या रखो एक बार, क्योंकि सम वाला केस ही अपने पढ़ रहे हैं। जैसे दो आ गए यहाँ पर, ठीक है, दो के यहाँ पर पांच आ गया, दो के आगे जस्ट आगे पांच आ, पांच के आगे जीरो आ गई, तो अब पांच से पहले देखना पड़ेगा, दो है तो ये सम संख्या दो, इवन नंबर है दो, तो आपको पांच पॉइंट चार दो ही पड़ा रहे, चाहे आगे कुछ भी हो, वैसे इसको छोड़ देना आपको, आपको ये देखना है पांच, ठीक है। अब आ जाता है विषम संख्या वाला यानी ऑड नंबर वाला। तो सम संख्या वाला केस तो आपने पढ़ लिया, अब ऑड नंबर वाला केस देख लो आप, विषम संख्या वाला, कि यदि छोड़े जाने वाली संख्या पांच है तथा उसके बाद कोई शून्य आता है, वही जीरो आता है, तो उसके पूर्व की संख्या को एक बढ़ा देते हैं यदि यह विषम संख्या है। If the if digit to be dropped is five और फाइव फॉलोड बाय जीरो, फाइव के आगे जीरो आ गया, देन द प्रीसीडिंग डिजिट यानी पहले वाली डिजिट, बिफोर जो पहले वाली डिजिट है, raised by one if it is odd. यदि यह विषम संख्या है तो अपने क्या करेंगे बच्चों, इसको एक बढ़ा देंगे। समझ आई बात? तो जीरो वाले तीनों ही केस हो गए। जीरो वाले तीनों ही केस में आपको बता देता हूं कि अगर तो क्या आ जाए, पांच के बाद जीरो आ जाए और जीरो के आगे यहां पर आप आ, कोई ना कोई आ, क्या हो आपके पास, सॉरी पाँच के पहले तीसरा केस था कि नॉन जीरो नंबर आ जाए, जीरो वाला नहीं था। पहले तीसरा केस क्या था कि पाँच के आगे नॉन जीरो आ गया, दो तीन चार पाँच कुछ भी आ गया, तो इससे पहले वाली जो डिजिट होगी उसमें क्या कर देंगे, प्लस एक कर देंगे। ये तीसरा रूल था। फोर्थ रूल अपने को कहता है कि पाँच के बाद जीरो आ जाए, और फिफ्थ रूल भी अपने को कहता है कि पाँच के बाद जीरो आ जाए। तो आपको इससे पहले वाला नंबर देखना है, अगर तो ये क्या है, सम संख्या है तो ये क्या रहेगा, यही रहेगा, और अगर ये विषम संख्या है तो इसमें प्लस एक हो जाएगा, यानी ये फोर बन जाएगा, यानी ऑड नंबर है तो वो क्या आ जाएगा, एक इंक्रीज हो जाएगा, एक बढ़ जाएगा। समझ आई इतनी बात? तो मुझे उम्मीद है आपको पल्ले पड़ गई होगी ये चीज। जैसे यहाँ पर तीन पॉइंट सात पाँच जीरो है, तीन पॉइंट सात पाँच जीरो, तो इसको देखो पांच के आगे जीरो, तो जीरो आ गई, तो उससे पहले वाला देखो आप विषम संख्या है, ये सात ऑड नंबर है, तो इसको तीन पॉइंट आठ बना दो, ठीक है। तो इतना ये क्या थे इसके रूल थे। मुझे उम्मीद आपको रूल समझ में आए होंगे। अब बच्चों इसकी करते हैं अपने प्रैक्टिस, ठीक है ना, प्रैक्टिस करते हैं इसकी कुछ क्वेश्चंस की। देखो आप कोई ना कोई प्रैक्टिस बुक ले आओ, मैं आपको कहता हूँ कोई किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो उसकी प्रैक्टिस बुक जरूर लाओ, कोई भी ले आओ आप, मैं ऐसे नहीं कहता। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करना चाहते हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप यूएसएस यूनिवर्सल सेल्फ स्कोरर ले आओ, ठीक है ना। उसमें बहुत सारे क्वेश्चन है, हर एक टॉपिक वाइज क्वेश्चन बटे हुए हैं। अगर कर सकते हो उतना तो, तो लेके आना, नहीं तो ग्रंथ लाने का ऐसे कोई फायदा नहीं है, ठीक है। या फिर और भी बहुत सारी बुक्स आती हैं, आ, कोई जैसे से एस चांद की भी आ जाती है, एस चांद वाली भी ठीक है, और या फिर एस एल अरोड़ा की बुक आती है जो सीबीएसई पैटर्न पर है, बहुत बढ़िया बुक है वो भी, ग्यारहवीं बारहवीं क्लास के लिए, कंपटीशन एग्जाम के लिए काफ़ी अच्छे उसमें क्वेश्चन भी दिए हुए हैं। कोई भी बुक ले आओ, को, कोई एक बुक अपने पास रखो प्रैक्टिस के लिए, ठीक है, क्योंकि मेन आपका सुधार प्रैक्टिस से होना है, ना कि बुक से होना है। समझ आई बात? देखो क्वेश्चन करते हैं आप सॉल्व अपने, कौन सा कलर का पेन लें, रेड ले लें, रेड ले लेते हैं चलो। The respective number of significant figure for numbers, आपको ये नंबर्स दिए हुए हैं, हाँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ तेईस पॉइंट जीरो दो तीन, और फिर आ गया पॉइंट जीरो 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 तीन, फिर आ गया दो पॉइंट एक इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। तो अब इसमें ये पूछ रहा है कि इसमें सिग्निफिकेंट फिगर कितने और फिर ऑप्शन आपको चूज करना है। तो यहाँ पर देखो दो नॉन जीरो नंबर के बीच एक जीरो आ रहा है तो सिग्निफिकेंट मानेंगे, और दो ये हो गए तो टोटल कितने हो गए, पाँच हो गए। तो मतलब ये ऑप्शन कैंसिल, क्योंकि इसमें चार आ रहा है पहला तो पाँच आ गया, ठीक है। दूसरा देखो ये लेफ्ट साइड वाली जीरो आ गई, रूल आ गया ना वो लेफ्ट साइड वाला, तो इनको तो मानना नहीं है, ओनली ये मानना है, एक आ गया, तो ये वाला ऑप्शन भी कैंसिल हो गया क्योंकि इसमें पाँच पाँच आ रहा है।
मतलब पहला दूस, पहले और दूसरे ऑप्शन में से कोई एक है, वो डिपेंड करता है अब लास्ट वाले पर। तो लास्ट वाला जो क्या है, इसमें टेन की पावर आ गई, इसको नहीं मानना, तो ये कितने डिजिट हैं, दो हैं, तो पाँच एक दो, मतलब ये वाला ऑप्शन आपका सही हो गया है। ठीक है, ऑप्शन काटने भी आपको आने चाहिए। कई बार पता क्या होता है, जैसे मान लो दो आपने आपको चार पाँच दे दिए यहाँ पर, और ऑप्शन में भी चार पाँच नंबर है, मान लो आपने दो ही काटे तो तीन ऑप्शन तो कट हो गए, एक बच गया तो वही उत्तर होगा, वही आंसर होगा। ठीक है ना, कई बार तीन तीन भी कैंसिल हो जाते हैं तो ओनली आंसर बचता है। तो आपको ऑप्शन सेलेक्ट करने से ज़्यादा काटने भी आने चाहिए। फिर क्या है, आप बढ़िया यानी कि कर सकते हो क्वेश्चंस को। अब ये है आगे क्वेश्चन, ये जेई मेंस में आया हुआ है 2012 में। क्या है क्वेश्चन कि ये student measure the diameter of a wire using a screw gauge with least count point zero zero one centimetre, the measured value should be recorded है। अब हिंदी में समझ ले इसको क्या है कि एक स्टूडेंट मेजर करता है एक तार का व्यास, तार का व्यास मापता है वो स्क्रू गेज की हेल्प से। स्क्रू गेज अगर आपने 11th क्लास में प्रैक्टिकल की हो तो आपको पता होगा स्क्रू गेज होता है, उसको ऐसे ही करके और उसमें वायर डाल के और उसका डायमीटर अपने व्यास निकाल सकते हैं। और उसका जो लीस्ट काउंट है, मतलब कि अल्पतमांक है उसका। अल्पतमांक पता क्या होता है? अल्पतमांक भाई जिस चीज़ से आप मेजर कर रहे हो, जिस इंस्ट्रूमेंट से आप किसी चीज़ को मेजर कर रहे हो, माप रहे हो, वो कम से कम कितने माप सकती है, ठीक है, कितना मेजर कर सकती है कम से कम। जैसे आपका स्केल होता है वो पॉइंट वन सेंटीमीटर तक ही माप सकता है, पॉइंट वन सेंटीमीटर, ठीक है, इतना माप सकता है, तो उसका लीस्ट काउंट पॉइंट वन सेंटीमीटर हो जाएगा। अब ये कह रहा है कि जो स्क्रू गेज है उसका लीस्ट काउंट point zero zero one centimetre, मतलब पॉइंट के बाद वो तीन डिजिट तक क्या कर सकता है, मेजर कर सकता है, माप सकता है डायमीटर को। तो अब ये कह रहा है कि जो मेजर्ड वैल्यू है, अगर मान लो किसी वायर के आपने वैल्यू मेजर की तो वो कितनी होनी चाहिए, ठीक है। तो देखो यहाँ पर पॉइंट के बाद चार डिजिट है, ये हो ही नहीं सकती, यहाँ एक डिजिट है ये भी नहीं हो सकती, यहाँ दो डिजिट है ये भी नहीं हो सकती, यहाँ तीन है, तो ये वाला ऑप्शन क्या हो गया आपका, सही हो गया, क्योंकि पॉइंट के बाद वो तीन डिजिट तक ही मेजर कर सकता है और तीन डिजिट वाला एक ही ऑप्शन है इसमें। अब कई बच्चे पता क्या दिमाग लगाते हैं, कई कहते हैं सर यहाँ पर अगर ऑप्शन दो, दो में तीन तीन दे रखे हो तो वो ऑप्शन, मतलब वो क्वेश्चन ही मैं कहता हूँ गलत होगा, ऑप्शन उसमें ऐसे नहीं होंगे, आपको ओनली एक ही ऑप्शन तीन डिजिट वाला मिला है इसमें, तो इस कारण ये आपका डी क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर कुछ क्वेश्चंस मैंने और डाले हुए हैं, ये भी अलग-अलग एग्जाम में पूछे हुए हैं, कुछ नेट से मैंने ढूंढ के डाल दिए। तो देखो आपको सिग्निफिकेंट फिगर इसमें आ, क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है कि सिग्निफिकेंट फिगर कितनी है। देखो पॉइंट से पहले जीरो नहीं कैलकुलेट करनी, दो दो चार दो छः पॉइंट के बाद वाली करनी है आपको, राइट साइड वाली, दो दो चार दो छः और तीन, इसमें नौ सिग्निफिकेंट फिगर है, ठीक है, नौ है। अरे सब्जी वाली हमारे यहाँ बेचने आ गई सब्जी, ठीक है।
स्पीकर लगा लेते हैं फुल बड़ा और फिर बेचते हैं सब्जी। तो अब देखो, चलो अपने को उधर ध्यान नहीं देना, अगर आपको आवाज़ आ रही है तो, अगर मेरा माइक है इतना ज़बरदस्त कि बाहर वाली आवाज़ को नहीं कैच करता तो हो सकता है, चलो देखेंगे बाद में, अभी तो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, मुझे भी नहीं पता कि बाहर वाली आवाज़ रिकॉर्ड होती है या नहीं। देखो इसमें कितनी है, तीन हो जाएंगी क्योंकि ये वाली कैलकुलेट नहीं होगी लेफ्ट साइड से, तो यहाँ पर तीन हो गई। इसमें तीन और दो पाँच और तीन आठ, क्योंकि राइट साइड वाली जीरो आपको सारी कैलकुलेट करनी आती है। तीन दो पाँच तीन आठ और तीन कितनी होगी, ग्यारह हो जाएंगे, ठीक है। फिर तीन और तीन छः और तीन नौ और तीन बारह, तो ये कितनी होगी, बारह होगी, ठीक है। तो वैसे आप खुद भी निकाल सकते हो इनको, कोई ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, आपको रूल लगाने हैं, वैसे रूल याद होने चाहिए आपके, मेन चीज़ ये है। फिर आपको राउंडिंग ऑफ के कुछ मैंने एग्जांपल दिए हैं कि राउंडिंग ऑफ करना है। यहाँ पर इसने कहा तीन सिग्निफिकेंट फिगर तक राउंडिंग ऑफ करना है, तो तीन तक करना है तो पहले देखो यहाँ तीन को रखना है। अब आ गया पाँच, पाँच से आगे नॉन जीरो आ गया, तो नॉन जीरो आ गया तो इसको लिखोगे आप छप्पन पॉइंट पाँच, क्योंकि चार का आप क्या बना दोगे पाँच, यानी पाँच से पहले वाला एक इंक्रीज हो जाता अगर पाँच के आगे नॉन जीरो हो तो। फिर दूसरा ये आ गया, ठीक है, जीरो है और जीरो के आगे कौन सी है, बड़ी संख्या है, स-, पाँच से बड़ी संख्या, पाँच से बड़ा नंबर है, तो ये फाइव पॉइंट टू वन हो जाएगा। दूसरा रूल है ये वाला, कौन सा है, दूसरा रूल है कि अगर मान लो जिसको आपको राउंडिंग ऑफ करना है उससे आगे वाला नंबर पाँच से बड़ा हो तो वो क्या आ जाएगा आपका फाइव, एक से इंक्रीज हो जाता है, फाइव पॉइंट टू वन के जी यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। नीचे आंसर की भी डाली हुई है मैंने, ये देखो ये नीचे आंसर की भी है इसकी। तो पहले आपको ये क्वेश्चन करने हैं फिर आंसर की मिलानी है। चलो मैं आपको करवा भी देता हूँ। आपको पहले क्या करना कि इन क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले वीडियो पॉज करके खुद करके देखना, फिर आप चेक करना कि आपके सही है या गलत है। इसमें तीन डिजिट रखनी है तो तीन से आगे एक है जो कि पांच से छोटा है, तो आपको बस इसको वैसे का वैसे ही पड़ा रहने देना है, ठीक है। फिर इसमें देखो, इसमें आपको तीन डिजिट रखनी है तो जीरो है, जीरो से आगे एक है तो आपको जीरो आ गया, मतलब पांच से छोटा आ गया वो, तो पचास पॉइंट, पहला पहला रूल लगेगा इसमें भी, पचास पॉइंट जीरो सेंटीमीटर, ठीक है। जीरो आपको लगानी पड़ेगी, ऐसे नहीं भी आप पचास सेंटीमीटर लिख दोगे, पचास पॉइंट जीरो फिजिक्स में लगानी पड़ेगी। अब बात आती है यहां पर, यहां पर कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये वाला क्वेश्चन आप कह सकते हो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना, तो इंपॉर्टेंट है। कई बच्चे सोचेंगे कि सर तीन तो जीरो ही है इसमें, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे। आपको नंबर मान लें सिग्निफिकेंट डिजिट, सिग्निफिकेंट फिगर, ठीक है, तो ये सिग्निफिकेंट नहीं होती है इसमें, सिग्निफिकेंट फिगर है ये वाली, ठीक है, तो ये साथ में वैसी की वैसी पड़ी रहेंगी क्योंकि इनको सिग्निफिकेंट डिजिट अपने मानते नहीं है, ठीक है। अब देखो लास्ट में इसके आ रहा है चार, और चार के आगे पांच से बड़ा नंबर है, तो अपने क्या करेंगे one one two five metre.
ठीक है, ये कौन सा दूसरा रूल लग गया इसमें सिग्निफिकेंट फिगर वाला। और लास्ट वाला देखो आप कि इसमें भी ये तीन है, तो ये तो चलो वैसे की वैसे पड़े रहेंगे क्योंकि इनको सिग्निफिकेंट फिगर नहीं मानते। ये तीन तो जीरो जीरो से आगे दो है जो कि पाँच से छोटा है, तो ये वैसे का वैसे पड़ा रहेगा और ये आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। आप आंसर मैच कर लो, नीचे सारे आंसर वही हैं। ठीक है, तो बस रूल याद होने चाहिए, रूल याद होने पर ही आप क्या कर सकते हो, सिग्निफिकेंट फिगर कैलकुलेट कर सकते हो। तो ये यहाँ पर बच्चों आपका जो फर्स्ट चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर इलेवेंथ का, जिसका नाम था unit and measurement, unit and measurement, ये आपका कैल यहाँ पर हो जाता है दी एंड। ठीक है, क्या हो जाता है इसका, दी एंड हो जाता है इस चैप्टर का। इस चैप्टर में मैंने आपको लगभग 50 से ज़्यादा न्यूमेरिकल जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स हैं वो आपको करवा दिए हैं, 50 से ज़्यादा ही होंगे। और इसमें क्या है कि जो प्रीवियस ईयर कोई पेपरों में आए हुए क्वेश्चन है वो भी मैंने आपको डिस्कस करवाए हैं, प्लस थ्योरी भी करवाई है, सब कुछ करवाया है। आठ वीडियो में पहला चैप्टर कंप्लीट आपका हो चुका है जिसमें कुछ एमसीक्यू है। आपको ऐसे नहीं देखना भी सर ने, जैसे मान लो मैं थंबनेल में यहाँ लिखता हूँ, अब समझ लो एक चीज़ आप, अगर आप वीडियो रेगुलर देखते हो मेरी, एक चीज़ समझ लो आप, जैसे मान लो इसका थंबनेल मैं निकालता हूँ, जैसे आज वाली वीडियो का थंबनेल है ये वाला, ठीक है, थंबनेल मतलब जो फोटो स्टार्टिंग में, तो मैंने ऐसे दो टॉपिक का नाम लिख दिया ये वाला, तो ऐसे नहीं भी ये दो टॉपिक की ओनली थ्योरी ही करवाई है, एमसीक्यू भी आपको उसमें करवाए हुए हैं। ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चन मैं आपको हर एक में करवाता हूं, जो आपका हर एक यानी कि वीडियो होती है उसमें लगभग करवाए हैं मैंने, कोई एक दो एक आधी वीडियो होगी स्टार्टिंग वाली जिसमें एमसीक्यू नहीं करवाए होंगे, ज़्यादा मेन इसमें मैं एमसीक्यू क्वेश्चन ही आपको करवाता हूँ। ठीक है, तो ज़रूर आपको एमसीक्यू इनको करना है, हर एक एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाले, तो आपको अच्छे तरीके से इनको करते रहना है। फर्स्ट चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है, तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर करना, अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करना बच्चों, और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जोड़ना, तभी आप सर का सहयोग कर सकते हो। आपको फ्री में एक कोर्स मिल रहा है तो फ्री में मेरे को फ़ायदा तभी होगा अगर यूट्यूब पर व्यूज़ ज़्यादा आएंगे। ठीक है, तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, हाथ जोड़ के भी मैं रिक्वेस्ट कर देता हूँ, ठीक है, आप बड़ा भाई समझ के मुझको और शेयर इसको ज़रूर करना, और जो भी आपकी प्रॉब्लम हो वो कमेंट बॉक्स में मुझे लिख सकते हो। इसका जो PDF है वो आपको नीचे यहाँ पर Telegram channel का दिया हुआ लिंक, मैंने लिंक का वो नाम दिया हुआ है, आपको टेलीग्राम ऐप है जो व्हाट्सएप की तरह ही होती है, ठीक है, उसको डाउनलोड करना, उसमें सर्च करना है RBSE physics notes without किसी गैप के, और PDF notes उस ग्रुप को 1300 से ज़्यादा उसमें मेंबर्स हैं, उसको ज्वाइन करके आपको PDF notes इसके डाउनलोड कर लेने हैं आपको अगर ये वाले चाहिए, विद सॉल्यूशन आप वहाँ पर अवेलेबल रहेंगे ये वाले। ठीक है, तो आज की वीडियो में बच्चों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day प्यारे बच्चों।